तो गाइस हमारे Paid telegram channel पर throne of seal का पूरा नॉवेल एक्सप्लेन हो चुका है। उस पर वन मंथ सब्सक्रिप्शन केवल सेवेंटी नाइन रुपीज़ में ही मिल रहा है, जो 85 परसेंट ऑफ है और यह ऑफर केवल कल तक ही वैलिड है। जिसको भी ये बाई करना है आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, उस पर सिंपली क्लिक करिए, फ़ोन नंबर से लॉगिन करके बाई कर लीजिए। तो चलिए एपिसोड की स्टार्टिंग करते हैं।
तो एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है कि जो एल्डर यांग होंग्यू थे उन्होंने अपना स्टार स्काई माइथोलॉजिकल बीस्ट को समन कर लिया था और वहां पर एक बहुत ही बड़ा बीस्ट प्रकट हुआ था। और जैसे ही वह स्टार स्काई माइथोलॉजिकल बीस्ट प्रकट हुआ था, एल्डर होंग्यू का जो डोमेन था वह डबल हो गया था और एल्डर होंग्यू के डोमेन से अब लॉन्ग हाउचेन पर धीरे धीरे प्रभाव पड़ने लगता है और वहां पर एल्डर होंग्यू का डोमेन अपना कलर बदलने लगता है। और वहां पर इस नज़ारे को देखकर जो एल्डर ली होते वह एल्डर होंग्यू को देखकर कहते हैं ये ये तो सेल्फ रिकार्नेटिंग डोमेन है। और गाइस सेल्फ रिकार्नेटिंग डोमेन एक ऐसा डोमेन होता है जो आसमान से शक्तियों को खींचता है, मतलब जितने भी आसमान में तारे चमकते हैं उन्हीं उन्हीं का उपयोग करके अपनी पावर्स को बढ़ाता है। और वहां पर एल्डर ली इस डोमेन का सामना तो चार लाख ऊपर वाला स्पिरिचुअल एनर्जी वाला बंदा भी नहीं कर सकता, लॉन्ग हाउचेन कैसे करेगा। और इधर हमें दिखाया जाता है एल्डरली हवा में अपने पंखों को खोलकर उड़ाते और लॉन्ग हाउचेन पर वो डोमेन का प्रेशर पड़ा था। एल्डरली लॉन्ग हाउचेन को देखते हुए कहते हैं, लॉन्ग हाउचेन तुम काफी ज्यादा टैलेंटेड हो, लेकिन तुम अभी भी उतने ज्यादा पावरफुल नहीं हो कि मेरा सामना कर सको, अभी तुम्हें और भी प्रैक्टिस करने की जरूरत है। और वहाँ पर लॉन्ग हाउचेन कैसे ना कैसे करके खड़ा होता है। एल्डरली जैसे ही लॉन्ग हाउचेन को खड़ा होते हुए देखते हैं वो अपने डोमेन का प्रेशर बढ़ाने लगते हैं और हमें दिखाया जाता है वहाँ पर जो लॉन्ग हाउचेन का स्टार लाइट यूनिकॉर्न उसने जो समन किया था उसने भी अपना डोमेन बनाकर अपनी रक्षा कर रहा था लॉन्ग हाउचेन की भी, लेकिन वो स्टार लाइट यूनिकॉर्न भी अब धीरे धीरे उस डोमेन के प्रभाव में पड़ने लगता है। और थोड़ी देर में स्टार लाइट यूनिकॉर्न जोर जोर से चिल्लाने लगता है क्योंकि उसे बहुत ही ज्यादा प्रेशर से दर्द हो रहा था। तभी वहां पर लॉन्ग हाउचेन तुरंत अपनी पावर्स का यूज करके उसे फिर से उस स्टार वाले आइकन में रख ले। लॉन्ग हाउचेन तुरंत the divine snail of sun and moon की सील्ड के पावर्स का उपयोग करते हुए धीरे धीरे उस प्रेशर से छुटकारा पाता है और अपने हाथ में स्वॉर्ड ऑफ नेचर और divine snail of sun and moon की सील्ड लिए हुए खड़ा हो जाता है। लॉन्ग हाउचेन का जो इस समय हार्ट ऑफ इटर्निटी था वो बहुत ही तेज धक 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 कर रहा था, जिसके कारण लॉन्ग हाउचेन की बॉडी में एक बहुत ही तेज स्पिरिचुअल एनर्जी जनरेट हो रही थी। वहां पर एल्डर यांग होंग्यू जैसे ही लॉन्ग हाउचेन को खड़ा होकर देखते हैं, एल्डर यांग होंग्यू कहते हैं, लॉन्ग हाउचेन अब बहुत हो चुका, अब तुम्हें हारने का वक्त आ गया। और वहां पर जो एल्डर होंग्यू होते हैं वह तुरंत star light sword cross attack से लॉन्ग हाउचेन पर स्वार्ड की वर्षा करने लगते हैं। लॉन्ग हाउचेन तुरंत divine snail of sun and moon की सील्ड का उपयोग करते हुए उन सारी स्वार्ड को अपने सील्ड पर रोक रहा था। लॉन्ग हाउचेन धीरे धीरे पीछे हटने लगता है। एल्डर होंग्यू लगातार अपनी स्वार्ड से नकली स्वार्डे बना बना सीधे लॉन्ग हाउचेन की तरफ फेंक रहे थे।
और एक सेकंड में लगभग पांच पांच स्वाडे सीधे आकर लॉन्ग हाउचन के divine snail of sun and moon की शील्ड से टकरा रही थी। लॉन्ग हाउचन को कुछ नहीं हो रहा था, लेकिन उसके सिर शरीर पर काफी ज्यादा प्रेशर पड़ रहा था। और हमें दिखाया जाता है लॉन्ग हाउचन धीरे धीरे पीछे हटने लगता है। लॉन्ग हाउचन घसटते हुए पीछे हट रहा था और हमें दिखाया जाता है लॉन्ग हाउचन ने जो गोल्ड एसेंस फाउंडेशन आर्मर पहना हुआ था उसमें भी अब क्रैक आने लगते हैं। लॉन्ग हाउचन जैसे ही गोल्ड एसेंस फाउंडेशन आर्मर में क्रैक आता हुआ देखता है वह तुरंत उस आर्मर को निकाल देता है। और इस नज़ारे को देखकर जो पूरी ऑडियंस होती है वह काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाती है। और वहाँ पर शौक में कहते हैं आखिर लॉन्ग हाउचन पागल हो चुकी है क्या, आखिर उसने गोल्ड एसेंस फाउंडेशन आर्मर क्यों निकाल दिया? अगर उसने ये आर्मर निकाल दिया तो उसके शरीर पर काफी ज्यादा चोटें लग सकती हैं। आर्मर टूटेगा तो चलेगा, लेकिन लॉन्ग हाउचन को अगर इंजरी हो जाती है तो क्या होगा? तो वहाँ पर दूसरा बंदा कहता है चलो देखा जाए लॉन्ग हाउचन ने ऐसा कुछ किया होगा तब पता नहीं उसके मन में क्या चल रहा है। और हमें दिखाया जाता है एल्डर होंग्यू भी लॉन्ग हाउचन के इस करतब को देखकर काफी ज्यादा शौक थे और कहते हैं ये लड़का पागल हो चुका है क्या? तब वहाँ पर एल्डर यांग होंग्यू लॉन्ग हाउचन से कहते हैं लॉन्ग हाउचन अब बहुत हो चुका, अब मैं तुम पर फाइनल अटैक करने वाला हूँ। लॉन्ग हाउचन के मुंह से खून निकल रहा था और उसका पूरा शरीर भी बहुत ही तेज दर्द कर रहा था। और वहाँ पर एल्डर होंग्यू कहते हैं लॉन्ग हाउचन मेरे लास्ट अटैक से बच। और तुरंत वहाँ पर जो एल्डर होंग्यू होते हैं वो अपनी पावर्स का यूज करते हुए star light cross sword strike जो उसने आध्यात्मिक तलवारें बनाकर सीधे उनके हाथ के ऊपर नाचने लगती हैं। एल्डर होंग्यू की जो तलवार थी वो काफी ज्यादा बड़ी थी, लगभग पाँच मीटर, उसके अंदर से काफी ज्यादा भयानक ऑरा निकल रहा था। और तुरंत लॉन्ग हाउचन की तरफ फायर कर देते हैं। लॉन्ग हाउचन उस स्वॉर्ड को देखता है। एल्डर होंग्यू सोचते हैं कि लॉन्ग हाउचन अब हारने वाला है, लेकिन अचानक से लॉन्ग हाउचन की आंखों में बैगनी कलर का ऑरा चमकने लगता। लॉन्ग हाउचन की अचानक से स्पिरिचुअल एनर्जी बढ़ने लगती है, उसका हार्ट ऑफ इटर्निटी धक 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 करने चलने लगता है। और हमें दिखाया जाता है Long Haochen divine snail of sun and moon की शील्ड को लेकर खड़ा हो जाता है। एल्डर होंग्यू के star light cross sword attack को तुरंत अपने divine snail of sun and moon की शील्ड से रोककर उसे पीछे ढकेल कर खत्म कर देता है। और वहां पर एल्डर होंग्यू इस नज़ारे को देखकर काफी ज्यादा शौक हो जाते हैं। और तभी हमें दिखाया जाता है लॉन्ग हाउचन के पीछे हायू प्रकट होता है जिसके छह सिर होते हैं और हायू के एकदम छह सिर के बगल में दो उभार निकले हुए थे, मतलब वहां से अब हायू के सातवें और आठवें सिर निकलने वाले थे। और जैसे ही हायू लॉन्ग हाउचन के पीछे प्रकट होता है, जो एल्डर यांग होंग्यू का स्टार स्काई माइथोलॉजिकल बीस्ट होता है वह तुरंत जैसे कांपने लगता है और अचानक से गायब हो जाता है। और एल्डर यांग होंग्यू का जो डोमेन दो लेयर का था वो अचानक से एक लेयर का हो जाता है। एल्डर यांग होंग्यू अपने बीस्ट को इतना ज्यादा अजीब बर्ताव करते हुए देखकर काफी ज्यादा शौक थे, क्योंकि वह जानते थे कि उनका बीस्ट बहुत ही ज्यादा पावरफुल है। आखिर यह इस बीस्ट से कैसे डर सकता है जो अभी लेवल एट के एडवांस स्टेज पर उनको दिख रहा है। और अचानक से बीस्ट भाग क्यों गया? एल्डर होंग्यू से समन करने लगते हैं, लेकिन वहां पर वो बीस्ट निकलने का नाम ही नहीं ले रहा था, जैसे वह कान कहाँ डर कर छुप गया हो।
एल्डर होंग्यू लॉन्ग हाउचेन की तरफ़ ध्यान से देखते हैं। लॉन्ग हाउचेन का जो डोमेन धीरे धीरे कम प्रभावी होकर सिकुड़ने लगा था, वो अचानक से फैलने लगता है। लॉन्ग हाउचेन के एकदम माथे पर नौ धारियाँ नज़र आ रही थी और ये हायु का सिंबल था और लॉन्ग हाउचेन की पूरी बॉडी ही बैगनी बैगनी कलर की ऑरा से निकल रही थी। लॉन्ग हाउचेन का लाइट गॉड डोमेन जो पहले एकदम सुनहरे रंग से चमक रहा था, वो अचानक से एकदम बैंगनी बैंगनी कलर होने लगता है और लॉन्ग हाउचेन का डोमेन भी अब धीरे धीरे बढ़ने लगता है। एल्डर यांग होंग्यू लॉन्ग हाउचेन की पावर को देखकर काफ़ी ज़्यादा शौक और कहते हैं, आखिर ये किस प्रकार का बीस्ट पार्टनर है जो लॉन्ग हाउचेन की पावर को इतना ज़्यादा भयानक कर दे रहा है। वहाँ पर जो हायु था वो अभी ज़्यादा पावरफुल नहीं हुआ था, बस लेवल एट के एडवांस स्टेज पर था। लेकिन जब Long Haochen tower of eternity में कल्टीवेशन कर रहा था और वहाँ पर टावर ऑफ़ इटर्निटी की सारी पवित्र ऊर्जा लॉन्ग हाउचेन की बॉडी में जा रही थी, तो उसमें से एक बहुत ही बड़ा हिस्सा हायु को भी मिला था, जिसके कारण अब हायु अपने सातवें और आठवीं सिर के विकास के मुद्रा में पहुँच गया था। और वहाँ पर जो लॉन्ग हाउचेन होता है वह एल्डर यांग होंग्यू की तरफ़ देखता है। एल्डर यांग होंग्यू लॉन्ग हाउचेन की तरफ़ देखते हुए हँसते हैं, मेरा बेस्ट पार्टनर चला गया तो तुम मुझे कमज़ोर मत समझना लॉन्ग हाउचेन। और तुरंत जो लॉन्ग हाउचेन होता है वो एल्डर यांग होंग्यू पर अटैक करने लगता है। एल्डर यांग होंग्यू और लॉन्ग हाउचेन के बीच में एक काफी ज्यादा आइकोनिक लेवल की बैटल हो रही थी। जैसे जैसे लॉन्ग हाउचेन और एल्डर यांग होंग्यू का अटैक टकरा रहा, जो एरिना के चारों तरफ जो शील्ड बनाई गई थी जिसके पीछे सारी जनता बैठी हुई थी, वो भी डरने लगती है क्योंकि पूरा शील्ड ही कांप रहा था। और वहां पर जितने भी एल्डर्स होते हैं वह जैसे देखते हैं कि पूरा शील्ड ही कांपने लगा, वो लोग तुरंत उसके पास पहुंचते अपनी पावर को यूज करके हुए उसको स्टेबलाइज करने की कोशिश करने लगते हैं। लेकिन लॉन्ग हाउचेन और एल्डर यांग होंग्यू के अटैक से वो लोग भी उस शील्ड को कांपने से रोक नहीं पा रहे थे। तभी वहां पर जो लोग होते हैं वह कहते हैं कि अगर ये शील्ड टूट जाती है तो बहुत सारी यहाँ पर मासूम जनता घायल हो जाएगी, हो सके तो ये पूरा एरिना ही तबाह हो जाएगा। अगर पूरा एरिना तबाह हो गया तो हमारा क्या होगा। पूरे लोग भी एकदम कांपने लगे थे। वो तो यहाँ पर आए थे लड़ाई देखने, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं सोचा था कि इतना भयानक युद्ध देखने को मिलेगा। तभी हमें दिखाया जाता है जितने भी नाइट टेम्पल के लोग होते हैं वो अपनी पूरी ताकत का उपयोग करके उस शील्ड को धीरे धीरे स्टेबलाइज करने लगते हैं। लेकिन लॉन्ग हाउचेन और एल्डर यांग होंग्यू फिर से अपनी पावर्स को बढ़ाकर लड़ने लगते हैं। एल्डर ली कहते हैं, अरे ये पागल हो चुके हैं क्या लोग, इतनी खतरनाक कौन फाइट करता है, अगर ये सुरक्षा शील्ड टूट गई तो पूरे यहाँ पर जितने भी लोग हैं बहुत ही ज्यादा घायल हो जाएंगे, अरे इन्हें कोई समझाओ तो। और तभी हमें दिखाया जाता है एल्डर होंगी और लॉन्ग हाउचेन के अटैक से इतना भयानक ऑरा निकलता है कि जो शील्ड होती है उसमें दरारें पड़ने लगती हैं। और इस नज़ारे को देखकर पूरे एल्डर्स काफी ज्यादा शौक थे क्योंकि वो अपनी पूरी पावर्स लगाकर इस शील्ड को बचाने की कोशिश कर रहे थे और पूरी जनता तो एकदम डर के मारे कांपने लगी थी। और वो लोग कहते हैं अगर ये शील्ड टूट गई तो इतना बड़ा धमाका होगा कि होली सिटी के कितने कांचे ओच तो फूट कर बिखर ही जाएंगे। और गाइस आज की वीडियो की एक्सप्लेनेशन को यहीं पर एंड कर देते हैं। नेक्स्ट एपिसोड जल्दी हमारे चैनल पर अपलोड हो रहा है।